सुपरभात मैं राजेश्वर्पंडित कला सिच्छक केंदरिये विद्ध्याले नमर थरी मामुन केंड पठान कोट वहुत है कुछी की बात है कि भारत देश में अजुद्ध्या उप्तर परदेश इस्थित सुदेश संस्थान भारत तथा सागर कला भवन भारत के लिए दौरव की बात है जहां पर कला संस्क्रिती सिच्छा सहित सेवाकार संगम है देश के कुने कुने से कला अध्यापन के लिए परतिवर्स हजारों के संख्या में विद्यार्थी अध्यान कर कला के विकास के साथ साथ अपना जीवन सुचारू रुप से बितीत कर रहे हैं सिरी सीवख्ष सागर जी के निदेशन में भारतिय कला संस्क्रिती के साथ साथ भारतिय कला कारों का विक उत्थान हो रहा है यही नहीं सागर जी परतेक वर्स देशी नहीं विदेशों से भी कलकारों को तथा उनकी किर्थियों को इग्जिविशन के माध्यम से परतिभागी की रूप में सम्मानमित करते रहे हैं जो भारत के लिए गौरग की बात है सागर जी जैसे कर्टबनिष्ट, कर्वनिष्ट, निर्देशक की रूप में कलका उठ्थान हम सभी कलकारों के लिए गौरग की बात है सागर जी एक ऐसे बेखती हैं जो बाकई में सागर में मौती के तरफ है यहां पर सागर जी के द्वारा कला के उस्तम पढ़ाई के साथ साथ कला के विकास के लिए प्रयास रत हैं भारतिय संस्क्रिती के अंतरगत कला, चितर कला, मुर्ठि कला, लेखन कला, काविकला, सहित्य कला के वी इन्होंने काफी उठ्दान के लिए प्रयास रत हैं जहां पर कलाकारों को सम्मानित करते रहते हैं बहुत ही खुशी की बात है सागर जी के निर्देशन में भार्तिय संस्क्रिती उत्कृष्टा की गोर बढ़ रहा है समाज के लिए एक प्रेरना का सुरोथ है तथा भार्तिय संस्क्रिती का विकाज का उत्कृष्ट अस्थान है इसके लिए सागर जी को हार्दिक लूप से अबननन करता हूँ तथा इस वर्षे प्रातना करता हूँ कि अपने पत पर सदा आगे बढ़ते रहें तथा कला के उठान में सयोग करते रहें धन्यवार्द जैहिन जै भारत